Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप सब? आज हम करी की रेसिपी लेकर आए हैं। इसे बनाना काफ़ी ज़्यादा आसान है और ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। आज जो मैं करी लेकर आई हूँ, ये इमली की बनी हुई करी है और ये काफ़ी ज़्यादा आसानी से बन जाती है और खाने में भी टेस्टी होती है। चलिए इमली की करी बनाना हम स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने इमली का पानी लिया है। इमली के पलप में मैंने पानी डालकर ये पानी तैयार किया है। अब इसमें दो बड़े चम्मच बेसन डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे पानी में। इसे अच्छे से मिक्स करना है, इसमें कोई भी लम्स नहीं होना चाहिए। ये देखिए हमारा घोल बनके बिल्कुल रेडी है। तड़के के लिए जो मैंने प्याज लिया है, हरी मिर्च, टमाटर, लहसुन, अदरक और जो कुछ करी लीव्स ली हैं। जो पालक को मैंने इस तरह बारीक काट लिया है, मेथी दाना लिया है, जीरा और साबुत काली मिर्च। जो बारीक वाला मेथी दाना है, आप बड़े वाला भी ले सकते हैं। जो मैंने जो घोल बनाया है, इसमें हम मसाले ऐड कर देंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, हल्दी पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये करी पंजाब की फेवरेट डिश है। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि घर में कभी दही नहीं होता, चाहे लस्सी नहीं होती, तो इस तरह हम इमली से भी करी बना सकते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनती है। चलिए तड़का लगा लेते हैं। गैस पे मैंने एक कढ़ाई में ऑयल गर्म होने के लिए रखा हुआ है। गर्म हो गया है ऑयल अच्छे से। अब इसमें मसाला डाल देंगे जो साबुत मसाले हैं, जीरा, काली मिर्च और मेथी दाना। अब हम इसमें करी लीव्स डाल देंगे। जब भी करी बनाएं तो उसमें करी लीव्स ज़रूर डालें। करी लीव्स डालने से करी का टेस्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और खुशबू भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब हम इसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को मैंने इस तरह लंबाई में कट किया हुआ है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और भूनेंगे। इसे हमें ज़्यादा नहीं भूनना है प्याज को, इसे ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, इसका हल्का सा ही इसे भूनना है हमें। अब हम इसमें लहसुन और अदरक को भी डालकर भून लेंगे। इन सभी चीज़ों को हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसका जो कच्चापन होता है उसे ही हमें दूर करना है।
लहसुन अदरक को भी मैंने डाल दिया है और इसे भी मिक्स कर लेंगे अच्छे से मसाले में और हल्का सा इसे भी भून लेंगे। ये हल्का सा भुन जाए तो हम इसमें टमाटर डाल देंगे। टमाटर और हरी मिर्च हरी मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। इसे भी हल्का सा भून लेंगे। अब हम इसमें जो हमने पालक को बारीक काटा हुआ था, वो इसमें डाल देंगे और पालक को भी साथ में ही भून लेंगे हल्का सा। जी भून चुका है हमारा मसाला। अब इसमें हम जो हमने बैटर बनाया था, बेसन और इमली का, वो डाल देंगे। इसमें पानी ऐड करेंगे। करी में हम थोड़ा ज़्यादा पानी डालेंगे, क्योंकि इसे काफ़ी देर तक हमें पकाना है। जितना ज़्यादा हम इसे पकाएंगे करी को, उतना ही टेस्टी हमारी करी बनेगी। इसलिए हमें और ज़्यादा पानी डालना है इसमें। जितना ज़्यादा पानी होगा तो उतना ज़्यादा जे करी को हम पका लेंगे, क्योंकि हमें इसमें पकौड़े भी डालने हैं। पकौड़े डालने से ये काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है, इसलिए हमें ज़्यादा पानी ऐड करना है। पानी डालकर इसे एक बार थोड़ा सा हम ढक ढक के एक उबाल आने देंगे। तो देखिए उबाल आ रहा है। जब इसमें एक उबाल आ जाए तब हम इसमें कड़छी रख लेंगे ताकि जो इसका उबाल है बाहर ना निकले। जब भी करी बनाते हैं ना, ऐसा होता है कि करी जो है वो बर्तन से बाहर निकल जाती है और सारा बर्तन गंदा हो जाता है, गैस गंदी हो जाती है। इसके लिए आप इस तरह एक लकड़ी की कड़छी लेकर इसमें रख लें तो जितना भी उबले कढ़ी हमारी बाहर बिल्कुल नहीं निकलेगी। तो आप इस ट्रिक का ज़रूर याद रखिए और बीच-बीच में हिलाते रहिए, क्योंकि करी हमारी लगनी नहीं चाहिए नीचे। जी देखिए करी हमारी काफ़ी उबल रही थी, लेकिन बर्तन से बाहर बिल्कुल नहीं निकली क्योंकि हमने इसमें कड़छी रखी हुई थी। तो आप भी इस तरह ज़रूर ट्राई करिएगा। बीच-बीच में हम करी को हिलाते रहेंगे। करी आप कितनी गाढ़ी करना चाहते हैं उसी हिसाब से इसे पकाते रहिए। जी मैंने जो पकौड़े होते हैं ना, उसका जो चूरा होता है वो है जी। जब पकौड़े बनाते हैं तो इसका काफ़ी ज़्यादा चूरा बच जाता है। बड़े बड़े पकौड़े जो होते हैं वो खा लेते हैं, चूरा रह जाता है। ये वही चूरा है, इसे मैंने करी में डाल दिया है। इससे जो हमारी करी है काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बन जाती है और जो चूरा होता है पकौड़े का वो भी जूस में आ जाता है। जी देखिए काफ़ी ज़्यादा गाढ़ी हो चुकी है हमारी करी। अब हम इसमें एक उबाल आने देंगे।
इसके उबाल आ चुका है इसमें। करी हमारी बनके बिल्कुल रेडी है। ये देखिए कितनी गाढ़ी भी हो चुकी है, जो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनी है। आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं। जी देखिए करी हमारी बनके बिल्कुल रेडी है। कितना अच्छा कलर आया है और जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। आपको आज की जो मेरी रेसिपी कैसी लगी गाइस, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा गाइस। और आप भी घर में अपने इस तरह करी ज़रूर बनाइएगा। Thanks for watching.